दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी remedy बनाना सिखा रही हूँ जिसको यूज़ करने से आपको पेट में अगर गैस बनती है, सीने में अगर आपको खाने के बाद जलन होती है या आपको पेट में अफरन हो जाती है, ये सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। सबसे पहले दोस्तों आप ले लें एक खाने का चम्मच सौंफ। सौंफ दोस्तों आपके डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और अगर आपको कोई ऐसे एसिडिटी हो जाती है या सीने में जलन सी होती है, उसको भी ठीक करने के लिए बहुत ही जल्दी काम करती है। और दोस्तों आपको चाहिए एक खाने का चम्मच जीरा। जीरे में दोस्तों एक ऐसा एसेंशियल ऑयल होता है जो आपको डाइजेशन में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है और खाना इजीली आपको डाइजेस्ट हो जाता है और कोई गैस नहीं होती इसको लेने से। और दोस्तों आपने एक खाने का चम्मच लेना है अजवाइन। कई बार जैसे आपको डाइजेशन में दिक्कत रहती है या आपको खाना जैसे आप कई बार मसालेदार खा लेते हैं ना, उससे आपको एसिडिटी हो जाती है, उसको ये जल्दी से ठीक करने का काम करता है। और दोस्तों आपको एक चाय का चम्मच चाहिए मेथी दाना। खाना कई बार आप जब हैवी खा लेते हैं तो आपको पेट में एकदम गैस बन जाती है, अफरन हो जाती है या सीने में जलन हो जाती है मसालेदार खाना खाने से, उसमें ये बहुत जल्दी आराम पहुंचाता है। और दोस्तों आधा चाय का चम्मच आपको चाहिए काला नमक। काला नमक तो वैसे भी पेट में गैस हो या कोई भी प्रॉब्लम हो बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। बस अब ये सारी चीज़ों को आपने एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आगे आप एक ले लें मिक्सर जार, इसमें ये सारी चीज़ें डाल देते हैं और इनको हमने पीस लेना है, एक पाउडर सा बना लेना है। ये आप देखिए दोस्तों, ऐसे ये पाउडर बन जाएगा। इसको आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता। और इसको आपने लेना कैसे है मैं आपको बताती हूँ। ऐसे आप आधा चम्मच भर के ले लें, एक बार आप सुबह ले लें और एक बार आप शाम को ले लें अपने खाने से पहले। और साथ में आप इसके लेंगे एक गिलास पानी। जैसे आपने आधा चम्मच ये ले लिया पाउडर और साथ आप पी जाएं एक गिलास पानी। आधा घंटे का बस गैप होना चाहिए आपके मील से पहले। दो टाइम आप ऐसे दिन में डेली फॉलो करें, फिर आप देखेंगे जो ये सारी आपकी प्रॉब्लम हो रही है ना, ये एकदम ठीक हो जाएगी। चलिए फिर मैं आपको मिलूंगी नई वीडियो में नई remedy के साथ। Bye bye.